साबरकाठा जिल्ला ना प्रधान महाप्रबंधक श्रमन कुमार ना वरत हस्ते आउपयोगी औने आधोनेक सेवा नो शुभारंभ करवा माव्यों तो गुजरात सकल बीएसनल ना महाप्रबंधक डॉक्टर पी के होता जोडे विडियो कॉलिंग करी सेवा नी विजिवत्री ते खुलनी मुकी आती तो बीएसनल ना प्रहा प्रबंधक श्रमन कुमार ना जुनावन प्रमार ने तुक समे माजा सेवा सावर काठा ने अरवल ले जुला मा चालू करवा मावश तो आवरा संगे बीएसनल ना वरिस्ट रधिकार यो नगर जनो बीएसनल सिमकार्ड ग्राहा को बीएसनल डीलर वो साइत लोको मोटी संख्या मा उपसित रहा हता पहले तो मैं प्रांती सहर के सभी जो BSNL के उबोगता हैं उनको बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूं और यहां के कस्टमर सबसे भागशाली हैं कि हिम्मत नगर SSC के अंदर साबर काटा और अरावली दो डिस्टिक्स आते हैं और इन दोनों में अभी कहीं भी 4G सेवा नहीं प्रारम की गए थी लेकिन मैंने सबसे पहले प्रांती सहर को चुना है और यहां के कस्टमर का इंट्रेस देख करके यहां का पोटेंशिल देखते हुए मैंने आ ऐसे तो हमारी जो 3G सेवाएं थी वो भी इटसल्फ बहुत बहतर थी क्योंकि हमारी जो प्राइबेट आपरेटर से उनसे हमारी जो 3G की सेवा उनके 4G से भी बहतर थी लेकिन आप 4G के चालू हो जाने के बाद आप जो है डेटा की स्पीड बहुत हाई होगी साथी साथ ज दो साल के अंदर जो एंड्राइड अगर जो है मोबाइल वो खरीदे हैं तो वो तो वो कमपेटिबल है वो काम करेगा लेकिन जिनके पास सीम पुरानी है वो तुरंत ही जो है यहां में टेलफोन एक्शेंज बिल्डिंग जो है प्रांतीज है जहां पर हमारे जो है जूनि प्रांतीज शहर में चार हमारे जो बीटीएस हैं वो 4G के लांच किए गए है तो इस तरीके से बहुत ही बेहतर सेवा जो है प्रांतीज शहर को मिल रही है इसके अलावा अब हम धीरे धीरे पुरे जो है शाबर काटा डिस्टिक और अरावली डिस्टिक के अंदर कुल सव अस्थानों पर जो हमारी त्यारी हो चुकी है वहाँ पर भी हम 4G की शुविदार लांच करेंगे जील रावल सद्यानेज गुजरात न्यूज प्रांतीज